हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में खुश होंगे और सुरक्षित होंगे। गाइस, आप प्लीज़ सभी अपना ध्यान रखें, क्योंकि आज कोई किसी का नहीं होता, किसी को जेलसी के कारण कुछ भी कर देते हैं। क्योंकि आज जब दिन को मुझे पता चला कि सिद्धू मूसेवाला जी गायक कलाकार थे, बहुत प्रसिद्ध पंजाब के, उनकी हत्या गोली मार के कर दी गई। और मतलब ये बोलती हूँ, क्यों इतने किसी से जेलसी करते हैं यार? किसी की जान लेना एक बहुत महापाप होता है, किसी की जान ना लेनी चाहिए। जो भी करता है अपने बलबूते पे करता है, जो भी करते हैं तरक्की करते हैं अपने बलबूते पे करते हैं। बहुत से कलाकार, कोई कबड्डी चैंपियन थे वो, और एक एक्टर, उनकी भी हत्या कर दी गई। काफ़ी सारे ऐसे हैं जो हमारे भारत में एक से एक कलाकार और प्रसिद्ध नेता नेता है, कोई भी है, इस दुनिया से जा रहे हैं। तो कैसे हमारा भारत आगे बढ़ेगा? तो आप प्लीज़ सभी अपना ध्यान रखें। और के हत्या कर रही तब से मैं भी बहुत घबरा गई हूँ, डर सा लगने लगा है अपने फैमिली को लेके भी, अपने भी को लेके भी, कि सबको अपना अपनी टेंशन तो होती है, पर ऐसे कि मैं तो आपको सभी को यही बोलूँगी कि आप अपने बच्चों का भी ध्यान रखें और आप भी अपना सुरक्षित रहें और मतलब फुल सिक्योरिटी के साथ आप तरक्की पाएँ हमेशा और बहुत आगे बढ़े आप सभी। आप भगवान से निवेदन करती हूँ कि बहुत आगे तक जाए आप, पर ये है कि आप अपना फुल ध्यान रखें। जो यहाँ पे फेमस होते हैं उनकी जान को ही खतरा होता है। सुशांत वाले को भी, जो हीरो था, उसको भी अभी तक कोई पता नहीं चला कि किसने हत्या कर दी है। पर सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमें खुद ही अपना ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं यही बोलती हूँ सभी फ्रेंड से कि आप अपना फुल ध्यान रखें, जहाँ भी जाएं अपनी सेफ्टी के साथ जाएं। कोई पता नहीं होता किसी की कदम, कौन से कदम कदम पे या मोड़ पे हमें मौत हमें बुला रही है। तो आप सब प्लीज़ अपना ध्यान रखें। और मैं मानती हूँ आपने किसी का बुरा नहीं किया है, पर आजकल की दुनिया बहुत ही ख़राब होती जा रही है। को क्या पता आ, किसी की जेलसी से कोई भी किसी को कुछ भी कर दें। डर सा बहुत हो गया है। इस अपने डर के वजह से ही मैं वीडियो बना रही हूँ और आप सभी को साथ में ही अपने दिल की बात शेयर कर रही हूँ। तो आपको किसी को अगर बुरा लगे तो मुझे माफ़ करना, पर मैं ये बोलती हूँ कि कई बार हम ऐसा होता है कि हम इग्नोर कर देते हैं छोटी छोटी बात को लेके, और फिर भी वो जब बाद में पता चलता है, ओहो, ये ऐसा हुआ बात भी, हमें तो इस बात का पहले पता था। मतलब शक जैसी वाली बात होती है, वो हो ही जाती है। पर फिर मैं यही बोलती हूँ कि आप सभी अपना ध्यान रखें और बड़े यूट्यूबर है, सभी जो भी है, प्लीज़ अपना सब अपना ध्यान रखें, कोई किसी का नहीं होता है। अब तो बहुत डर सा लगने लगा है। और मैं आप सभी से हाथ जोड़ के विनती करती हूँ कि मुझे अगर मैं आपको मेरी बात बुरी लगी हो तो मुझे माफ़ कर देना। खास बात यह है कि कोई माँ बाप इतने बिजी होते हैं और लड़कियों का ध्यान नहीं रख पाते हैं तो लड़कियाँ जब अकेली हो जाती है तो वो कुछ ना कुछ गलत रास्ते पे चल पड़ती है। बेटा, किसी के ऊपर आप विश्वास तभी करें, पहले उनको आप अच्छी तरह से जांच परख लें और ऐसे ही आप किसी के ऊपर, नहीं तो बाद में बहुत पछताना पड़ता है, क्योंकि आजकल हर कहीं लड़कियों की हत्या की जा रही है। क्योंकि मैंने यहाँ देखा है, हमारा पास में ही बहुत मर्डर हो चुके हैं, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ। बाकी मेरा ज़्यादा बोलने का कोई मकसद नहीं है, बाकी सभी समझदार है आज की डेट में। और।